उत्तर प्रदे जनपल बुलन शहर के थाना और रंगाबाद पुलिस ने सराफा की दुकान से आभूशन चोरी करने वाले गिरों के तीन सदस्ते को गिरफतार कर लिया है आपको बता दे की चोरी के आभूशन खरीने वाला सराफा भी पुलिस ने गिरफतार किया है वहीं आरोपियों से चोरी के सुनाचानरी के आपूचन तवंचा चाकू अबाइक भी बरामत किया गया वहीं आरोपियों ने औरंगबाद सराफा और जहांगीराबाद मेडिकल स्टोर में चोरी की थी आपको बता दे कि बुलन शहर के औरंगबाद पुलिस रुआ स्वाट टीम ने आरोपियों को गिरफ्तार किया तो यह जैसा कि आपको पहले से पता है एक बटे दो नमेंबर की रात को विवेग ज्वेलर्स नाथ की दुकान है सराफा बजार औरंगबाद के अंदर वहां हमें सुचन प्राप्त हुई थी सुभ है कि रात को वहां पर चोरी हो गई है और जो चोर है मेरे और SHO स्वाइम हम लोग घटना सर पर उपसे थे चोर जो है अंदर पीछे के रास्ते से गुशे थे और उन्होंने चोरी की थी और इसमें को चांदी का सामान और सोनी क सामान गया था उन लोगों का तो हमारी टीम तब से लगातार काम कर रही थी ऐसा हमें पहले भी सुचना आई थी कि जहांगीराबाद के अंदर इसी तरह की कोई कारवाई हुए तो इंस्पेक्टर जहांगीराबाद भी इनके पीछे लगे हुए थे फिर पांच नवेंबर को एक संदिध व्यक्ति को चेकिंग के दौरान पकड़ा गया था और उसे मुद्भीर में गिरफ्तार जादी भीजा गया था उससे हमें कुछ नाम प्रताश में आया थे कि कुछ ऐसे लोग हैं तो इस तरह की घटनाएं करते हैं तो इन लोगों के द्वारा दबिश दी ग प्रमोध नाम का ज्वेलर है जो की गौतम बुद्नगर के अंदर रहता है और हमने उसको सामान पेचा है तर उसके आँ भी हमारी द्वारा दविश दी गई और प्रमोध से बाकी का सामान बरामत कर लिया गया इसके अंदर दो लोग हैं जो की आसिव की पत्नी है उनका ना कि रहने वाले यह लोग भी हैं जो वानचित है और इनका भी कुछ ना कुछ रोल इसके अंदर है जिनके लिए दबिश दी जारी तो फिलाल हमारे पास यह अभ्यूक्त है और इनसे जो बरामत किया गया है उसमें सारी डीटेल्स हमने प्रेस नोड में दे दिए इनसे रु जो कि चोरी की है वो भी बरामत हुई है एक तमंचा और एक चाकू इनसे बरामत किया गया है